जलते घर को देखने वालों, खूस का छप्पर आपका है, आगे के पीछे तेज हवा है, आगे मुकदर आपका है, उनके कतल पे मैं भी चुपता, मेरा नमबर अब आया, मेरे कतल पे आप भी चुपो, अगला नमबर आपका है। ऐसे थोड़े और लोग भी पल्टी मार के दूसरी तरब चले जाएं, तब भी आश्यर न करिएगा, क्योंकि ये सही समय है, जिस जिसको पल्टी मार के उधर जाना है, वो चला जाए, थोड़े से इमानदार लोग अगर एक जगा बटेंगे, तो वही सम्विधान को बचाने धर्म के व्यक्ति राजनीती कर रहे हैं, और जिने राजनीती करनी चाहिए, वो धर्मे काम कर रहे हैं, पंदर लाग देंगे, सौ स्मार्ट सिटी बनाएंगे, स्मार्ट गाओं बनाएंगे, अच्छे दिन लाएंगे, बुलेट ट्रेन चलाएंगे, और लोगों का जब व को पता ही नहीं कि आरकस्ण कैसे छिना गया कुछ नहीं किस्छ निवास्यों चाहिए ऊद्लितों प्षड़ों के साथ अन्याय क्या हुआ था उन्हें चिनता ही नहीं कि विश्व देलों में कितने प्रोफेसर बने बैटे और प्रोफेस्टनों को कैसे निकाला जा रहा है बहुजन नेताओं को एक करने के लिए हमें कुछ करना चाहिए अरे इतना बड़ा खत्रा सामने आने के बाद जो नेता एक नहीं हो रहे है अब उनको हालात पर छोड़ दीजिए उनका फैसला जनता करें कि अगर एक नहीं हो आद भी इस देश के बहु संख्यक लोगों को अगर ये पता नहीं है कि उनके सामने खत्रा क्या है तो इसका मतलब वो खत्रे से लड़ने के लिए अब तयार नहीं हो पाएंगे। यानि अब वक्त इस बात का नहीं है कि इस मंच पर खड़ा होकर कि ये गिनवाया जाए कि संबिधान खत्रे में कैसे हैं। संबिधान कैसे भीतर से खोखला किया जा रहा है। इसलिए अब वक्त आमने सामने की लड़ाई का है। और जो लोग भी इस आमने सामने की लड़ाई में सीधी लड़ाई में रीड के बिना खड़े हैं। ऐसे थोड़े और लोग भी पल्टी मार के दूसरी तरब चले जाएं तब भी आश्यर न करिएगा। क्योंकि ये सही समय है। जिस जिस को पल्टी मार के उधर जाना है वो चला जाए। थोड़े से इमानदार लोग अगर एक जगह बटेंगे तो वही सम्विधान को बचाने की लड़ाई लड़े है। यह इम्तिहान की घड़ी हमारे लिए भी है और इस देश की जनता के लिए। क्या अब इस देश में हमें यह बाताने की जरूरत है कि आज इस देश को स्कूल कॉलेज बिश्विद्याले की जरूरत है या इस देश में धार्मिक मसलों पर बहस करने की जरूरत है। धार्म के व्यक्ति राजनीती कर रहे हैं और जिन्हें राजनीती करनी चाहिए वो धार्मी काम कर रहे हैं अगर देश के लोगों को लगता है कि अब इसके बाद भी लोगतंत्र सुरक्षित है संविधान सुरक्षित है तो हम जैसे लोगों का भाशन करने का कोई मतलब है या देश के सम्विधान बचाने वाले संगठनों ने किया है और आज इस बात को मैं कहना चाहता हूँ हम जिस फूले अमबिटकर, पेरियार, बिरसा मुंडा, जैपाल सिंग मुंडा को याद करते हैं पसमांदा अंदोलन को याद करते हैं, अपनी विरासत को याद करते हैं तो हम एक बार साफ कहते हैं कि वो लोग अपने मुश्किल वक्त में ऐसी लड़ाई लड़ गए कि हम उन्हें याद कर ले रहे हैं और अगर आज ऐसे वक्त में हम अपने हिस्से के लड़ाई नहीं लड़ पाए तो आने वाली पीड़ियां हमें जरूर याद करेंगी लेकिन इस रोप में याद करेंगी कि तुम्हारे सामने जब लड़ने का वक्त आया तो तुम पल्टी मार रहे थे और इस बात का इंतजार कर रहे थे कि नेताओं के भरो से लड़ी जाएगी लड़ाई नेताओं के भरो से लड़ी जाएगी बिश्यत रूप से कलपना करिये कि अगर जुटा का एक माहौल बनता तो एक राज सबां में एक नेता खड़ाओ कर बोलता है कि एक अकेला सब पर अब की बार 400 पार Harley है उससे शीकने की जबरक है हमारे लोगों को मौका मिला तो उन्होंने विचार धारा को थोड़ा पीछे करके बाकि सब को खुश करने का काम किया है उन्हें जब मौका मिला तो उन्हों दिन लाएंगे बुलेट ट्रेन चलाएंगे और लोगों का जब वोट ले लिया तो अपनी विचारधारा के लिए काम किया है और इमांदारी से काम किया है। उन्हें मंदर बनवाना था और वहीं बनवाना था और देखे बनवा लिया है। सीख सकते हैं तो ये बात सीखें, ये बात हमारे निता भी सीखें, कारिकर्ता भी सीखें। उनके लोग उनके साथ खड़े हैं जब वो किसी दलित को या किसी महिला आदिवासी को राश्टपती बनाते हैं। मद्यप्रदेश में किसी OBC यादव को ले जाकरके मुख्यमंत्री बना देते हैं और मुख्यमंत्री को उठाकरके मारदर्शक मंदल में डाल देते हैं। यानि वो अपनी विचार धरा को लेकरके बिलकुल सपष्ट है। इसलिए मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ, बहुत सारे वरिष्ट लोग हैं वो अपनी बात कहेंगे। हम लोग दिल्ली विश्वद्याले में पढ़ाते 14 साल पढ़ाया और ऐसे ही सामाजिक न्याय और संविधान की बात करने के चलते उस नौकरी से निकालकर बाहर कर दिया दिया। तो जब हम हक और अधिकार की लड़ाई लड़ना शुरू किये थी तो हमें पता था कि इसका अंजाम यह होगा। लेकिन इसका अंजाम जानते हुए भी हमने अगर कोई जोकिम उठाया तो यह सोच कर जोकिम उठाया था कि मंडल कमीशन और भारत का संविधान न होता तो हमारे हाथ में कलम और किताब ही नहीं होती तो प्रोफेसर के नौकरी कैसे लिए बहुत सारे प्रोफेसर लोग वह लेकिन हकीकत यह है कि इतने मुश्किल वक्त में आज कौन सा खत्रा सामने नहीं है रोज इवियम पर प्रेस कांफरेंस कर रहे हैं हमारे साथी लोग इवियम उनके हाथ में है मीडिया उनके हाथ में है सोशल मीडिया को वो कंट्रोल कर रहे हैं उनके पास हजार संगठन है हर मुहले में भागवत कथा हो रही है जिसका अंतेस बात से होता है कि जो राम को लाएं है हम उनको लाएंगे और राम भक्त इससे आहत नहीं होते है वो कभी नहीं कहने जाते हैं कि नहीं नहीं ये गलत हो रहा है उनके धर्म के मानने वाले लोगों ने कहा कि ये राजनिती ह हो रही है लेकिन फिर भी उनको confidence है कि चुना वही जीतेंगे लेकिन एक बात बताईए अगर एक अकेला सब पर भारी था उन्हें इस बात का confidence अब उनके साथ नहीं जाएंगे लेकिन सत्ता के पास इतनी चीजे होती हैं जिससे वो आपको डरा ले जुका ले और अपने में मिला ले लेकिन एक बात याद रखेगा बाबा साब डक्टर अंबेटकर जब लड़ रहे थे तो उनके खिलाब भी उनके थोड़े से लोगों क कि उपर पत्थर फेकने वाले कच्रे फेकने वालों का नाम कोई नहीं जानता लेकिन उसे जेलते लड़ते वाले आज भी हमारे अंदोलों के नायक बने हुए तो इस बात को याद रखेगा कि आज भी इस देश में बहुत सारे ऐसे नेता हैं जो ED और CBI के सामने जुके नहीं अपने चटान की तरह खड़े हैं कि हम कुछ भी हो जाएगा इनकी तरफ नहीं जाएंगे ऐसे लोगों को नियोनतम सामती पर अधिक्तम एका बनाने का दो और मैं गुजारिश करके जा रहा हूं क्योंकि बाकी लोग भी अपनी बात कहेंगे गुजारिश इस बात की आज अगर हम यहां खड़े हो करके वही बातें दोहराएं विश्व द्याले में आरक्षण खतम किया जा रहा है कैसे 13 पॉइंट रोश्टर आया सबने मिलकर OBC के प्रोफसर बनने की बचेंगी उनको अन्रिजर्ड बना देंगे ताकि उन पर समण प्रोफसर न्युक्ती करें और वो भी तब जब इस देश में 4% OBC और अपने अनुपाग से आधे से भी कम दलित और पिछड़े लोग प्रोफसर बनें तो उनका एजेंडा क्लियर ह होना चाहिए अगर उन्हें मंदर मश्जित के नाम पर वोट देना है तो फिर इस देश में आप क्या लड़ाई लड़ेंगे और कैसे बचाएंगे अगर स्कूल क्वालिग विश्व द्याले के नाम पर वोट देना होगा तब शायद हम थोड़ी बहुत लड़ाई लड़ करके कुछ बचाने की कोशिश करेंगे और मैं जिस महले में रहता हूँ एक बार वहाँ पर ग्यार भागवत कताएं एक साथ हो रही है और हर जगह धरम का माहौल बनाया हुआ है और वहाँ पर उनके एजेंडे में वो काम पर लग गए हैं और हमारे लोग अभी गाउं गा पहुचाया इस सनेता ने ये नुकसान पहुचाया उसने ये नुकसान पहुचाया और सब मिल करके किसी एक पार्टी को फाइदा पहुचा रहे हैं वरना 85% कहने वाले लोग आज कहां सरकार में हैं और अगर इसको हम नहीं समझ पाए तो आप किस चीज की लड़ाई और कि इसके दम पर लड़ेंगे मैं यही सवाल करना चाहता हूं पाखंड और अंद्वश्वास में अब इस देश को पूरी तरह डुबोया जा चुका है हम मैं इलावाद में पढ़ता था तो इलावाद में एक बार कुम्भमेला लगा था वहां पर एक आदमी वहां सारे लोग जल चड़ा रहे थे तो वहां कहा गया कि यहां जल चड़ाएंगे तो फितरों को मिल जाएगा जो लाखों किलोमेटर दूर पर हैं वहां एक आदमी गया और वहीं से पूरब दिशा में मूं करके जल चड़ाने लगा तो दूसरा आदमी आके पूचा कि भईया यह जल किस इसको चड़ा रहे हो तो उसने का आजयमगड में हमारा खेत है और वहां गेहु में पानी नहीं भर पाये थे वहीं पानी चड़ा रहे हैं तो उस आदमी ने कहा कि इलहाबाद में पानी चड़ा रहे हो 200 किलोमेटर दूर तुमारे खेत में पानी कैसे जाएगा तो कहा हमने देखा यहां धाई करोण किलो मिटर दूर पितरों को पानी यहीं चणाने से पहुंच जा रहा है तो हमारे खेट में पानी क्यों नहीं जाएगा ऐसे तरक करने वाले लोग अब इस देश में या तो जेल में हैं या अब बोलना बंद कर चुके हैं बहुत थोड़े से लोग ह कि उनके विश्वद्यलों में कितने professor बने बैटे हैं और professor को कैसे निकाला जा रहा है हमें नौकरी से निकाल दिया गया डॉक्टर रितू वहां अंदोलन कर रही हैं उनको साजिश करके निकाल दिया गया प्रफसर रतनलाल बैटे हुए हैं आज तक इनका प्रमोशन नहीं हुआ हमारे यहां जितने लड़ने वाले लोग हैं उनको नोकरी से निकाला जा रहा और हम बचा नहीं पाए तो सवाल दो-चार पाद हो या बच जाए इससे जदा बड़ा सवाल यह है कि इस देश का संविधान बचेगा या नहीं और उसके लिए हुए लड़ाई लगना चाहिए तो अगर 24 के बाद इस देश में संविधान नहीं बचा तो जितने लोगों को लगता है कि मेरे मेरे कौलर तक अभी चपर आपका है आगे के पीछे 23 हवा है आगे मुकदर आपका है उनके कतल पे मैं भी चुप था मेरा और अँबर आया मेरे कतल पे आप भी चुको अगला नमबर आपका है और अगर अब बिलकुल समय नहीं बचाए मैं केवAl एक आवाहन करके आपसे विदा लेना चाहूं एक ही शूत्र है लोग यह वि समझा रहे हैं कि विश्वद्याले को पूरी तरफ प्राइवेट हैतों में बेच दिया लोग इस्कूल कॉलिज विश्वद्याले बचाने आ लोगों का भविश्य बनाने की बात करते हैं कि तुम्हारा कम्टीशन तुमसे है विद्यार्थियों तुम इस देश के भविश्य हो तुम्हें हम चर्चा करके बता रहें कि पढ़ाई कैसे करनी चाहिए और वही जिल्ले इलाई इस देश में सिच्छा को पूरी तरह बचाने की लड़ाई हम नहीं लड़ पाए अगर संविधान को बचाने की लड़ाई नहीं लड़ पाए जाते जाते किवल एक बात बिहार से एक आवाज निकली थी वह आवाज पूरे धरम की राजनीत के सामने चुनोती थी और वो आवाज थी जाती जंगर्णा की एक मा मुद्दा अगर हम बना लें उसके साथ EVM जोड लीजे उसके साथ स्कूल पॉलिज विश्युद्याले जोड लीजे वो है जाती जनगरना जिसके जितनी संख्या भारी उसके उतनी हिस्सेदारी और इसके बड़ा खत्रा सामने आने के बाद जो नेता एक नहीं हो रहे हैं, अब उनको हालाद पर छोड़ दीजिए, उनका फैसला जनता करें कि अगर एक नहीं हो रहे हैं तो वो किसका फायदा कर रहे हैं, इस पर मैं और को इटिपड़ी देते थे और हम लोग केवल ये देख रहे हैं कि ये प्योर अंबेट का राइट नहीं है इन्होंने आज से 20 साल, 15 साल, 10 साल पहले गलती की थी इन्होंने बहुजणान अंदोलन को नुकसान पहुचाया हम प्योर लोग एक जगा होंगे तो प्योर लोग अगर बिखरे रहें तो फिर किसका साथ देंगे इसलिए केवल एक गुजारिश, दस बातें अगर हैं, दस में छे जगा हमारा जगडा हो सकता है, अगर चार जगा हम एक जुठ हैं, तो आईए चार मुद्दों पर एक जगा खड़े हो जाएं, अगर बचेंगे तो बाकी छे मुद्दे बैट कर सुलजा लेंगे, अगर बचेंगे ही नहीं ये प्योर होने में, कि दस में दस गुण मिल जाएं, तब हमें एक जुठ होंगे, तो फिर मुबारत हो, आपके लिए 2024 का भारत इंदजार कर रहा है, मगर फिर ये न कहिएगा, कि आपको कोई समझाया नहीं, ये बात हमें औ आपको भी समझनी है, और अपनी जाती विरादरी से, जिनको कहा गया कि वो नीची जाती कर है, ये तो उनके भाषा है ना, हमें उनके साथ गले में बाहें डाल करके, अगर एक जुठा का संदेश समाज में दे, तो मुझे अभी भी एक यकीन बचा हुआ है, समाज एक कि आपको भी एक जुठ हो जाना चाहिए, और नहीं एक जुठ होते हैं, तो इमतिहान आपका है, मैं केवल एक गुजारिश करना चाहता हूँ, जो इस देश में सम्विधान विरोधियों को सत्ता से उतारे, उसके साथ खड़े हो जाईएगा, अगर सम्विधान बचेगा तो बाकी लड़ाई हों लड़नें के, बहुत बहुत धन्यवाद